अभय गोवेकर के साथ लेमन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं lemon News, मैं हूं आपके साथ राहुल गोयल। आज एक अहम बयान संघ के एक नेता की तरफ से आया। संघ के नेता का नाम है राम माधव। उन्होंने एक अंग्रेजी अखबार में कहा कि वो और उनकी पार्टी यानी कि bjp, जिसका थिंक टैंक आरएसएस कहलाता है, वो धारा 377 जो कि दरअसल क्रिमिनलाइजेशन की तरफ इशारा करती है जो समलैंगिक होते हैं उनके संबंधों को लेकर, इस बाबत उन्होंने बयान दिया कि इस पर विचार किया जा सकता है और इसको बदलने की कोशिश आने वाले वक्त में हो सकती है। क्या आर माधव के इस बयान को समलैंगिक अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ने वालों के लिए एक उम्मीद की किरण समझा जाए, और क्या ये माना जाए कि जो लोग इस लड़ाई को लंबे अरसे से लड़ रहे हैं और जिनको कभी निराशा हाथ लगी और कभी आशा हाथ, हाथ लगी, उनको इस नई सरकार से उम्मीद होगी कि जो LGBT community है india की, उसको लेकर के उसकी आवाज सुनी जाएगी और जिस कानून को बदलने की लंबे वक्त से लोग मांग करते आ रहे हैं उस पर सरकार गौर फरमाएगी। चलिए, तो धारा 377, आईपीसी की धारा 377 पर संघ के कुछ नेताओं ने नरमी दिखाई है और संघ ही दरअसल चूंकि थिंक टैंक रहा है bjp का, और जो भी तब्दीलियां कानून में होनी है या खासकर इस संबंध में, उस पर संघ की क्या राय है बहुत मायने रखती है। और अगर संघ इस पर नर्म होता है तो क्या आने वाले वक्त में bjp की सरकार जो कि सत्ता में है वो भी इसमें कुछ बदलाव चाहेगी और उन मांगों को पूरा किया जाएगा जो LGBT समुदाय लंबे वक्त से करता आ रहा है। इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है जो खुद इस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं। हमारे साथ चलिए, हमारे साथ अभिजीत और अंकित हैं, इनके पास हम आएंगे, लेकिन शाइना एनसी bjp नेता हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। शाइना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका lemon News पर। मेरा आपसे सवाल यह है कि आर माधव साहब ने जिस तरह का बयान दिया एक अखबार में आज कि इस पर विचार किया जा सकता है धारा 377 को हटाने को लेकर, आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूंगा और यह समझना चाहूंगा कि अब चूंकि आपकी सरकार सत्ता में आ चुकी है, इसको लेकर आपकी पार्टी का स्टैंड कब तक क्लियर होगा?
हैं कि क्रिमिनल्स हैं या फिर होमोसेक्सुअलिटी एक रियलिटी नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि जो परिवार और जो बेसिक उसूल है, जहाँ संस्कृति सभ्यता सिखाते हैं, वहाँ वो बरकरार रहे। तो ये आउट ऑफ द क्लोजेट जो लोग आना चाहते हैं वो अपने व्यक्तिगत रूप पे जरूर आ सकते हैं, लेकिन उनको क्रिमिनल कहना हमारे हिसाब से गलत होगा।
बिल्कुल, यानी कि अगर कोई प्राइवेट स्पेस में अपने अधिकारों का इस्तेमाल करता है उसको क्रिमिनल की श्रेणी में लाना ये गलत होगा, ये आप कहना चाह रही हैं?
जी हाँ, लेकिन उसके साथ साथ जो हम चाहते हैं कि समाज में थोड़े मॉरल वैल्यूज रहें, तो मुझे नहीं लगता है कि उसमें कुछ गलत है।
अच्छा शाइना एनसी जी, एक चीज समझना चाहूंगा। एक महीना पहले करीब जब आपकी सरकार नहीं आई थी सत्ता में और इलेक्शन का दौर जारी था, तब आपने टाइम्स ऑफ india को एक बयान दिया था और उसमें आपने कहा था कि जो नई पीढ़ी के नेता आएंगे आपकी पार्टी के, वो जरूर इस पर एक खुला विचार रखेंगे। मैं जानना और समझना चाहता हूं कि क्योंकि आप खुद इस, उस, उस पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करते हैं, bjp के जो तमाम नए नेता हैं उनमें, क्या आप लोग पार्टी के सामने इस बात को इस ढंग से रखेंगे कि कम से कम इसको क्रिमिनलाइजेशन के उससे जो है हटा, हटाया जाए इस पर से? शाइना एनसी से लगता है संपर्क टूट गया हमारा, लेकिन फोन कटने से पहले एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर शाइना एनसी ने कही और वो ये कि क्रिमिनलाइजेशन जो है इस पूरे मसले का, उसमें उसकी डेफिनेशन क्लियर करनी होगी और अगर कोई अपने अधिकारों का इस्तेमाल कम से कम प्राइवेट स्पेस में करता है तो मोरालिटी को बरकरार रखते हुए कम से कम उसको यह हक दिया जा सकता है। ये स्टैंड शाइना एनसी की तरफ से इस पर आया। और हमारे साथ दो खास मेहमान स्टूडियो में भी मौजूद हैं। हमारे साथ अभिजीत हैं, फैशन डिजाइनर है पेशे से, और हमारे साथ अंकित हैं, ये गे राइट एक्टिविस्ट हैं और दोनों इस कम्युनिटी से जुड़े हुए भी हैं। अंकित, सबसे पहले आपकी प्रतिक्रिया लेना चाहूंगा क्योंकि आप अधिकारों के लिए लगातार काम करते रहे हैं। अगर संघ जैसे थिंक टैंक का एक बड़ा नेता इस तरह का बयान देता है तो आप लोगों के लिए किस तरह की होप जो है वो जगती है?
देखिए, आरएसएस जो है वो पहले से ही, आप जैसे आपने अपने इंट्रोडक्शन के प्रोग्राम में कहा कि आरएसएस जो है वो पहली तरह पहले से ही bjp का जो है वो थिंक टैंक रहा है। अगर आरएसएस की ओर से किसी तरह का बयान आता है कि वो समलैंगिकता का जो क्रिमिनल क्रिमिनलाइजेशन है उसके अगेंस्ट, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बयान हमारी कम्युनिटी के लिए माना जाना चाहिए, क्योंकि अगर आरएसएस ये सिग्नल दे रहा है कि समलैंगिकता में किसी भी तरह का कोई गैर कानूनी तत्व नहीं है, यदि कोई सम, कोई दो व्यक्ति, उनका जेंडर जो है जो भी हो, दो पुरुष हो दो स्त्री हो, कोई भी व्यक्ति यदि वयस्क है और अब आपसी सहमति से एक संबंध बनाते हैं एक दूसरे के साथ, तो इसमें किसी भी तरह का कोई कानून टूट नहीं रहा है। इस तरह का अगर कोई स्टेटमेंट आरएसएस की ओर से आ रहा है तो ये हमारे लिए बहुत ही होपफुल है और बहुत ही पॉजिटिव साइन है।
लेकिन अभी भी चीजें साफ नहीं है। दरअसल एक सिर्फ उम्मीद की किरण दिखाई और आ, कुछ लोगों का लोगों का यह भी कहना है कि आर माधव का अपना बयान हो सकता है, लेकिन आरएसएस की पूरी सोच बदलना, और चूँकि आरएसएस की अगर सोच बदलती है तो फिर bjp के लिए फैसले लेना आसान होता है, ये दूर की कौड़ी दिखाई देती है। और कुछ निराशा आप लोगों को कोर्ट से भी हाल फिलहाल में हाथ लगी थी। इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए आपको क्या लगता है आने वाले वक्त में किस तरह की उम्मीद दिखाई देती है?
देखिए, सबसे पहले जहाँ तक कोर्ट की बात है तो कोर्ट में क्यूरेटिव पिटीशन अभी चल रही है और कोर्ट ने ये माना है कि वो क्यूरेटिव पिटीशन को अभी हियरिंग देंगे, उसकी डेट्स अभी आनी है, जो कि अभी सुप्रीम कोर्ट अभी उनका जो समर वेकेशन चल रहा है इस वजह से डेट्स नज़दीकी जब भी उनका समर वेकेशन कंप्लीट होगा तभी सुप्रीम कोर्ट जो है अपनी नेक्स्ट डेट देगा। उसके अलावा तो जो कानूनी प्रक्रिया है सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसेस है वो चल रही है और हमें भारतीय संविधान और भारतीय न्याय प्रणाली से बहुत आशा है कि वो इस बात को समझेंगे। जहाँ तक दूसरी बात रहती है इस कानून को पारित करवाने की संविधान के दायरे में रहकर और संसद से, तो उसके लिए हमारे जो रूलिंग पार्टी है वो bjp, जिसको बहुमत मिला इस जनादेश में, उसके पास जाना होगा। कई बार ये कहा ज, कहा जाता है कि जो bjp है वो पूरी तरह आरएसएस के ऊपर डिपेंडेंट है, जो मैं अंगत तौर पे नहीं मानता। मैं एक अलग मंतव्य रखता हूं कि जी हाँ, अगर आरएसएस की एक सोच है तो bjp की भी bjp की भी अपनी एक निजी राय हो सकती है। अगर अरुण जेटली है, जो व्यक्ति ने एक अभी निजी टीवी शो में कहा था करके वो अंगत तौर पे ये मानते हैं कि समलैंगिकता में कोई गलत चीज नहीं है। सुषमा स्वराज जी है जिन्होंने जिस जब भी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था पिछले साल 12 तारीख को, ग्यारह तारीख को, ग्यारह बारह दो हज़ार तेरह को, तभी उन्होंने शाम को ये कहा था कि अगर ये कोई संवेदनशील विषय है और इसके ऊपर ऑल पार्टी मीटिंग बुलानी चाहिए, उसके ऊपर चर्चा करनी चाहिए। तो ये मैं मानता हूं कि bjp अपने आप में एक संवैधानिक पार्टी है और वो जरूर से इस बात को अच्छी तरह से सोचेगी।
चलिए, ये बात अलग है कि जब पार्टी अध्यक्ष राजनाथ सिंह ने समर्थन में एक बयान दिया था तो उसके बाद उनको आरएसएस के दबाव में अपने बयान से पीछे हटना पड़ा था और उन्होंने फिर इसकी मुखालफत कर दी थी। अभिजीत, आपसे समझना चाहूंगा कि दरअसल दो चीजें यहाँ पर है, ग्लोरिफिकेशन ऑफ समलैंगिकता या होमोसेक्सुअलिटी आप कहें, और क्रिमिनलाइजेशन के फर्क को समझना। क्या यहीं पर दरअसल सबसे ज्यादा कंफ्यूजन की स्थिति, और जो लोग नहीं चाहते हैं इसको समझना उन लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि आप ग्लोरीफाई कर रहे हैं किसी बिहेवियर को या फिर उसमें जो क्रिमिनलाइजेशन का क्लॉज है उसको हटाना चाह रहे हैं। दरअसल आप लोगों की मांग क्या है? क्या ग्लोरिफिकेशन होना चाहिए इसका या फिर कम से कम जो क्रिमिनल का ठप्पा लगा दिया जाता है आपकी कम्युनिटी पर वो हटना चाहिए?
Um, सबसे पहले तो मुझे ये लगता है कि there should be an awareness in the society. First of all लोगों को कन्फ्यूजन है कि होमोसेक्सुअलिटी क्या है um, और इसका बैकग्राउंड क्या है। तो जनरल सोसाइटी जो समझती है, it's they feel that it's a criminal activity जो हमारी कल्चर नहीं है, it is a western culture. So there is should be an awareness that has to be created in the society कि लोगों को समझ में आए कि या this is natural, that we are born this way. तो सबसे पहले जो अवेयरनेस नहीं होगा, जब लोगों को समझ में नहीं आएगा तो there will be confusion, तो remain, it will remain, the confusion will always remain in the society. तो इसलिए इट्स माई पर्सनल ओपिनियन कि, um, जो मीडिया चैनल्स है, जो फिल्म इंडस्ट्री जो फिल्में दिखाते हैं, जो मीडिया चैनल्स दिखाते हैं, newspapers and etcetera, they should try to create awareness about homosexuality. या that is normal and it's not a western culture, it's perfectly all right to be normal. और जब आप बोलते हैं ग्लोरिफिकेशन, um, जो है this is completely, I guess out of question. Glorification की कोई बात नहीं है, इसको कोई, um, पब्लिसिटी या you know trying to give a special, it's completely normal. जैसे स्ट्रेट लोग होते हैं वैसे भी होमोसेक्सुअल्स, जो L G B T I Q community जो बोलते हैं, that is lesbian, gays, bisexuals, transgender, intersex and, uh, queer people, they are absolutely fine. और दिस इज समथिंग जो यूनाइटेड नेशंस ने भी इसको, um, कंप्लीटली, आई मीन, अग्री किया कि being homosexual is completely normal. So glorification is not the issue, it's just the acceptance. और जो क्रिमिनल का जो, uh, हमारे ऊपर जो LGBT के ऊपर जो लगाया है, that is completely out of, um, out of way for humanity, ये ह्यूमैनिटी के खिलाफ है। And at this point of time I would also like to say that homosexuality का जो सेक्शन 377 का जो क्रिमिनल, um, uh, क्रिमिनल ऐसा जो रूल किया था ब्रिटिशर्स ने किया था, और खुद ब्रिटिशर्स ने, um, ये रूल को उन्होंने अभी हटाया है। And they've also legalised gay marriages. तो अभी india में जब इतने साल फ्रीडम होने के बाद सब कुछ अवेयरनेस है एंड एवरीथिंग, तो हम फिर भी वही रूल को हम we are still stuck to it. तो डेफिनेटली
लेकिन इसके लिए बहुत सारे अमेंडमेंट्स करने पड़ेंगे, ना सिर्फ आईपीसी में बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी एक अमेंडमेंट आपको करना पड़ेगा और उसके बाद ये जो है त-, तमाम चीजें वो अधिकारों के रूप में आपके सामने आ सकती है।
राइट, राइट।
अंकित, आप कुछ कहना चाह रहे थे, आप अपनी बात कहें उससे पहले एक सवाल मैं ये, अ, आपसे पूछना चाहूंगा कि ये लड़ाई यूं भी, अ, बहुत लंबी रही है और, अ, कानूनी दांव पेच भी इसमें बहुत सारे रहे हैं, कई एनजीओ जो है वो आप लोगों के समर्थन में आए और कई लोगों ने इसका विरोध किया और खासकर जो लोग विरोध कर रहे थे वो राइट विंग के ही लोग थे और congress ने अपने मैनिफेस्टो में दावा किया था, वादा किया था कि अगर वो गवर्नमेंट में आती है तो इस पर जरूर गौर किया जाएगा और 377 को हटाया भी जाएगा, एक हद तक इसका भी इशारा था।
जी हाँ। जी। जी, जी।
लेकिन bjp के मैनिफेस्टो में कोई इशारा नहीं था और कहा यह भी गया कि जो LGBT community है वो bjp को वोट देना भी नहीं चाह रही थी और देना भी शायद दिया भी नहीं होगा बहुत से लोगों ने, वो या तो आम आदमी पार्टी की तरफ स्विच हो रही थी या फिर, अ, congress की तरफ।
जी।
लेकिन अब चूंकि सरकार bjp की आ गई और ये सच है, क्या आप लोगों को लगता है कि आप लोगों की मांगे इन्हीं तरीकों से जो, जो मूवमेंट्स आप लोग चला रहे हैं, जिस तरह से आप अपनी बात, अ, कोर्ट में भी रख रहे हैं या, अ, अब थोड़ा बहुत समर्थन आपको उन थिंक टैंक्स की तरफ से भी मिल रहा है जो आपके विरोध में थे, अ, कोई पॉजिटिव, अ, रेज आपको दिखाई देती है और इससे चीजें बदलेंगी?
जी, उसके सवाल के जवाब देने से पहले मैं आपके पहले सवाल का जवाब तो थोड़े संक्षिप्त में देना चाहूँगा, जो बहुत ही उचित सवाल है कि ग्लोरी ग्लोरिफिकेशन एंड क्रिमिनलिटी। कोई समलैंगिक व्यक्ति इसकी ग्लोरिफिकेशन की राय कर ही नहीं। जिस तरह से अभी आ, हमने आरएसएस का बयान सुना और आपने कहा करके कोई कई लोग हैं जो कहता है कि इसमें क्रिमिनलिटी है जो हटानी चाहिए और इसका ग्लोरिफिकेशन नहीं होना चाहिए। क्या हम सम, जो विषम लैंगिक समुदाय है, जो स्ट्रेट लोग है, उसको ग्लोरीफाई कर रहे हैं? नहीं, वो जैसा है उसका स्वीकार कर रहे हैं। हम भी ऐसा ही कह रहे हैं कि हम समलैंगिक व्यक्ति प्रकृति से ही ऐसे हैं, हमारा भी ऐसा ही स्वीकार किया जाए जैसे किसी विषम लैंगिक का किया जाता है। इसको कहीं पे भी ग्लोरिफिकेशन करने की बात है ही नहीं। We are not asking for any special rights, we are just asking for the equal rights. As an citizen of India, the rights which are given to any heterosexual, being an Indian, the same right which I am asking. ठीक है, तो इसमें ग्लोरिफिकेशन की कहीं भी बात नहीं आ रही। अब आपकी जहां तक दूसरी बात है कि जहां पर आपने मुझे विविध राजनीतिक पार्टी के बात संदर्भ में पूछा, जी हाँ, congress ने अपने मैनिफेस्टो में ये बात डाली है जहां पे उन्होंने कहा करके कहा करके कि समलैंगिक का समलैंगिकता का जो क्रिमिनलाइजेशन है वो हटाएंगे। जहां तक आम आदमी पार्टी की बात है, उन्होंने इस बारे में बहुत ही हंगामा मचाया था अनेक टीवी चैनल्स पे, और आम आदमी पार्टी को मैं बधाई देता हूं कि वो पहली पार्टी थी जिन्होंने अपनी, जैसे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया और उन्होंने अपनी वेबसाइट पर भी ये डाला था कि ये जजमेंट गलत है। हालांकि लेकिन उन्होंने इस बात को अपने मैनिफेस्टो में नहीं डाली। उसके कारण कई हो सकते हैं, उसके अर्थघटन भी कई हो सकते हैं, इसकी चर्चा में हम ना जाते हुए हम ये मान सकते हैं कि जो प्रमुख तीन पार्टियां जो हमारे इस इलेक्शन के 2014 के इलेक्शन में थी, भारतीय जनता पार्टी, congress और आम आदमी पार्टी, जिसमें से केवल एक केवल congress पार्टी ही एक ऐसी पार्टी थी जिन्होंने अपने मैनिफेस्टो में ही डाला डाला।
इस बात को डाला, बिल्कुल
ठीक है, अब इसको समझना होगा कि congress ने पहले भी कई चीजें अपने मैनिफेस्टो में डाली है कई विशेष समुदाय के लिए, क्या उन्होंने इसके ऊपर खरे उतरे हैं? और अगर हमारे अगर हम स्टडी कर करते हैं तो हमें पता चलता है इस बारे में कि वो।
बिल्कुल कथनी और करनी का फर्क जो है वो तभी सामने आएगा जब वाकई नियम और कानून उस हिसाब से बदले जाए जैसी आप मांग कर रहे हैं। बहरहाल पूरी राजनीतिक स्थितियां दरअसल इस विषय को लेकर क्या है और LGBT community की जो मांग रही है उस पर राम माधव का जो बयान है उसको किस तरह से देखा जा सकता है और राजनीतिक परिणाम उसके किस तरह से होते हैं, एक रिपोर्ट के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। केंद्र में नई सरकार आ गई है। कई मुद्दों पर सरकार ने अपना रुख साफ कर दिया है, लेकिन एक मुद्दे पर सरकार अपना रुख साफ नहीं कर पा रही है और वो है आईपीसी की धारा 377। ये धारा देश में समलैंगिक संबंधों को अपराध मानती है और इसके तहत एक ही लिंग के दो लोगों के बीच संबंध बनाने वालों को सजा दी जा सकती है। लेकिन संघ के एक बड़े नेता आर माधव ने संकेत दिए हैं कि bjp इस पर अपना रुख नर्म कर सकती है। दरअसल राम माधव ने एक अंग्रेजी अखबार से कहा है कि आने वाले वक्त में इस पर विचार हो सकता है, लेकिन क्या कदम उठाए जाएंगे इस बारे में कुछ नहीं कहा। हालांकि समलैंगिक अधिकारों की रक्षा करने वाले ये मानते हैं कि bjp इस पर कोई बड़ा फैसला ले ये मुश्किल दिखाई देता है।
और संघ की विचारधारा में आया यह बदलाव भी फौरी बदलाव है या इसके पीछे वाकई सोच बदलने की नीयत है, यह अभी साफ नहीं है। गौरतलब है कि इन लोकसभा चुनाव से पहले congress ने अपनी मैनिफेस्टो में धारा 377 को हटाने की बात कही थी। हालाँकि bjp ने इसको लेकर अपना कोई रुख साफ नहीं किया था। हालाँकि वक्त वक्त पर bjp के तमाम नेता इस धारा को हटाने के खिलाफ अपनी राय दे चुके हैं, लेकिन देखना यह होगा कि bjp के थिंक टैंक आरएसएस की सोच में आए इस बदलाव का असर क्या सरकार की नीतियों में भी होता है और क्या धारा 377 को हटाकर समलैंगिक संबंधों को मान्यता दी जा सकती है। Bureau report, lemon news. चलिए, सियासत इसको किस तरह से लेती है और इस पर क्या फैसले होते हैं आने वाले दिनों में देखना दिलचस्प होगा। इस बीच एक क्यूरेटिव पिटीशन, पिटीशन जो है वो कोर्ट में भी है और उस पर क्या फैसला आता है उस पर भी इस कम्युनिटी के साथ साथ उन तमाम लोगों की निगाहें होंगी जो इनके लिए लड़ाई लड़ते रहे हैं। लेकिन अंकित और अभिजीत, आप दोनों से मेरा सवाल एक ये है कि बहुत सारे देशों में इसको मान्यता दे दी गई, स्टेट्स में भी, कई स्टेट्स में जो है इसको मान्यता दे दी गई, लेकिन हमारे देश में अभी तक मुमकिन नहीं हो पाया है। क्या आपको ये लगता है कि दरअसल जो ग्लोरिफिकेशन का सवाल है वो इसलिए बार बार खड़ा हो जाता है कि कुछ लोग प्रिटेंड करते हैं कि वो इस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं और जबकि ऐसा होता नहीं है, और शायद ऐसे बहुत सारे लोग जो ये प्रिटेंड करते हैं उनकी वजह से उनका खामियाजा उन लोगों को भुगतना पड़ता है जो शुरू से या फिर पैदाइशी तौर पर जिनका ओरिएंटेशन जो है वो इस तरह का होता है। क्या आपको लगता है ये इसने एक थोड़ी सी कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट की है फैशन सिंबल बना करके इसको?
डेफिनेटली डेफिनेटली इसमें बहुत सारा कन्फ्यूजन है। uh, सबसे पहले तो I get so confuse कि हमारे देश के बहुत सारे सीनियर नेता लोग, बहुत ही एजुकेटेड नेता लोग जब बोलते हैं कि this is criminal activity और ये हमारा कल्चर नहीं है एंड एवरीथिंग, तो सबसे पहले उनको अवेयरनेस चाहिए, उनको एजुकेटेड होना चाहिए। And it's very possible that हमारे जो देश के इतने सारे सिटीजन्स हैं तो मोर देन फिफ्टी परसेंट इसको सपोर्ट भी नहीं करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो सब सिटीजन्स ही, हमारे जो सिटीजन्स ही सपोर्ट नहीं कर रहे तो the party people will definitely think कि हमको वोट नहीं मिलेगा हम अगर इसको, इस सब्जेक्ट को सपोर्ट करेंगे तो। तो सबसे पहले अवेयरनेस की ज़रूरत है। Lot of people they don't have any idea about it, any clue. तो उनका अवेयरनेस होने के बाद I guess there is a, there is some hope to it. So I feel awareness is very important, which I always keep saying. And uh, बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज में they have completely accepted the thing, they have, they have completely legalized gay marriages and stuff, which is a very positive move. And I think हमारे देश को भी इंस्पायर होके they should work towards it instead of एक बहुत ही कंफ्यूजन सिचुएशन अभी, बहुत confusion, uh, there is a lot of confusion in public's mind as well as in political leaders.
अंकित, आपका क्या मानना है जो छद्म तरीके से आप लोगों की कम्युनिटी में घुस आते हैं और ये प्रिटेंड करते हैं कि उनका ओरिएंटेशन वैसा ही है, सेक्सुअल ओरिएंटेशन जैसा आप लोगों का है, और बाद में फिर दिक्कतें खड़ी होती है। आपको लगता है कि ऐसे लोगों को जो फैशन के नाम पर इस तरह की चीज़ें करते हैं वो उनको उनको अलग करना होगा ताकि जो है वो क्लियर कट मैसेज जाए कि आप लोग दरअसल कौन है, आप लोग क्या चाहते हैं, और ये ये मैसेज और ये अवेयरनेस बाकी लोगों तक पहुंचे।
अ, मुझे प्रश्न थोड़ा हास्यास्पद इसलिए लगता है क्योंकि अ, कोई समलैंगिक क्यों जानबूझ के बनना चाहिए? कई बार ये कहा जाता है कि इट इज़ अ चॉइस, कोई फैशन के लिए समलैंगिक बन जाता है, कोई किसी अपने निजी फायदे के लिए समलैंगिक बन जाता है।
हम्म। नहीं, मैं बिल्कुल लेमैन की तरह इसलिए आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि बहुत से लोगों में ये कंफ्यूजन होती है आम लोगों में कि जैसे आमतौर में भाषा में कहते हैं कि बहुत सी तो फैशन सा चल पड़ा है, इसलिए अब तमाम बड़े बड़े बॉलीवुड सेलिब्रिटीज अचानक ये कहने लगते हैं कि हाँ वो भी इस तरह से हैं या इस तरह से सोचते हैं।
जी
इस चीज़ को क्लियर करना तो आखिर ज़रूरी होता है ना, क्योंकि आप लोग जिस जिस जिसको रिप्रेजेंट करते हैं वो पैदाइशी उस उस चीज़ की उस, उस, उस चीज़ के साथ पैदा होते हैं और उस तरह का ओरिएंटेशन होता है, लेकिन बहुत से लोग बाद में आकर इसको खराब करने की कोशिश करते हैं। इसलिए मैं एक लेमैन की तरह आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि उस चीज़ को कैसे, उस सोच को कैसे दूर किया जाए।
जी जी। अ, उस सोच को हम अ, जो है एजुकेशन से सोच बदलाव कर सकते हैं, क्योंकि अ, हमें रीच आउट करना होगा लोगों तक, उन्हें समझाना होगा कि वाकई में समलैंगिकता एक्चुअली क्या है। आज भी कई लोगों को अ, इस बारे में जानकारी नहीं होती है कि एक समलैंगिक व्यक्ति होता क्या है, वो क्या सोचता है, उसको इस प्रकार की भावनाएं कैसे पैदा होती है। और ये ज़रूरी बदलाव आएगा अगर हमारी एजुकेशन सिस्टम में भी, अगर सेक्स एजुकेशन में समलैंगिकता यानी कि होमोसेक्सुअलिटी के चैप्टर्स को ऐड किया जाए। ये बहुत निजी और ये बहुत जो है वो ग्रासरूट लेवल पे चेंजेस आने के कारण ही हम इस बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रीच आउट कर पाएंगे। जैसे कि कई देशों में सेक्स एजुकेशन जो हमारे देश में शुरू हुआ है अभी रिसेंटली पिछले कुछ सालों में, जिसमें होमोसेक्सुअलिटी को भी ऐड किया जाए, जिससे इस बारे में बच्चों को भी पता चले जो वह, और उसके बाद वो आगे जाके इस बारे में क्लियर रहे। तो उसमें एक तो है वो एजुकेशन सिस्टम में बदलाव करना। दूसरी बात है कि एनजीओज के द्वारा आज हमारे देश में कई सारे नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो एचआईवी के संबंध में काम करते हैं, सेक्स एजुकेशन के संबंध में काम करते हैं, ये उनकी भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कई सारे करते भी है इस समय, उनकी भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वो रीच आउट करें ग्रासरूट लेवल पे लोगों तक और उन्हें बताएं कि समलैंगिकता एक्चुअली होती क्या है और ये किस तरह से होती है। उसी तरह से प्रकृति दत्त होती है जैसा कोई विषम लैंगिक व्यक्ति होता है। तो मुझे लगता है कि लोगों, लोगों तक पहुंचने से, उनसे बात करने से, उनको समझाने से लोग जरूर से समझेंगे।
अच्छा, जिस तरह से पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया था थर्ड जेंडर को लेकर के कि नौकरियों में और इन तमाम चीज़ों में जो है उनको भी शामिल किया जाएगा और वो एक ऑप्शन होगा, जब इस तरह की तब्दीलियां समाज में आती है अभिजीत, तो क्या ये लगता है कि बाकी कानूनी पेचीदगियां भी दूर होंगी और रास्ता खुलेगा, या फिर इसी तरह के विरोध का सामना भी कुछ और वक्त तक आप लोगों को करना पड़ेगा?
Um, ये तो स्ट्रगल बहुत ही दिनों से चल रहा है और लगता है कि बहुत दिनों तक स्ट्रगल चलेगा। ये जो uh, हमारे जो कम्युनिटी के जो एक्टिविस्ट्स है बहुत मेहनत कर रहे हैं इसके लिए। और फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे uh, जो सिटीजन्स है तो इसके बाद इट्स अ टैबू, इसके बारे में डिस्कस भी नहीं करना चाहते, तो डिस्कस ही नहीं करना चाहते तो अवेयरनेस कब होगा?
जो रिजर्वेशंस की बात आप पूछ रहे हैं तो मुझे लगता है डेफिनेटली LGBT community एक माइनॉरिटी कम्युनिटी है और गवर्नमेंट को ज़रूर सोचना पड़ेगा कि um, इनको you know like opportunity देने के लिए तो there should be certain reservations educational systems है या हायर एजुकेशन सिस्टम्स है इंस्टीट्यूशंस में रिजर्वेशन दे के एनकरेज कर सकते हैं। और जैसे पार्लियामेंट में भी there should be nominated leaders क्योंकि ज़्यादातर लोग LGBT लीडर्स को भी um, चुनाव में इलेक्ट करना नहीं चाहते हैं because so many people are against this concept. तो ऐसे में बहुत मुश्किल है, it's it's a challenge, it's a it's a great responsibility government को है कि इसको बहुत सेंसिटिव से इसको इस विषय को हैंडल करें।
चलिए, चलते चलते अंकित आपसे इस पर आखिरी राय चाहूंगा। क्या लगता है आपको बदलाव की सूरत क्या हो सकती है और क्या तरीके हो सकते हैं जिससे सरकार के रुख में भी नरमी आए और कानूनी पेचीदगियां जो है वो भी देर सवेर दूर हो?
हाँ, मुझे एक ये एंड में मेरा मैसेज, मुझे ये कहना है कि कई बार जो है समलैंगिक लोग जो कम्युनिटी, कम्युनिटी में इटसेल्फ मैंने जो है पिछले कुछ महीनों में देखा है कि कई लोग bjp की टोटली अगेंस्ट चले गए हैं उनके कुछ कारण की वजह से। मुझे लगता है कि बातचीत से हर समस्या का समाधान हो सकता है। तो हम बहुत आशावादी व्यक्ति हैं, हम आशा है हमारे सर्वोच्च न्यायालय से, जिस तरह से अभी आपने कहा ट्रांसजेंडर का जो वर्डिक्ट आया था वो बहुत ही पॉजिटिव था, तो इस तरह से हमें आशा है कि वो तीन सौ सतहत्तर की जो धारा है उस संबंध में भी सुप्रीम कोर्ट अच्छा और आशास्पद, आशा है कि हमें वो एक पॉजिटिव जजमेंट देंगे। और साथ ही साथ हम बिलीव करते हैं कि हम लॉबी करेंगे, हम बातचीत करेंगे भारतीय जनता पार्टी और एनडीए सरकार से, उन्हें समझाने की कोशिश करेंगे कि इस समलैंगिकता एक्चुअली क्या है और इसकी मानवाधिकार का ही बात है। Gay rights are as equal to human rights. ये कोई विशेष अधिकार की हम बात नहीं कर रहे, हम कोई विशेष रिजर्वेशन की भी बात नहीं, हम केवल समान अधिकार की बात कर रहे हैं, समान स्वीकारता की बात कर रहे हैं।
चलिए चलिए, तो देखना होगा कि जिन अधिकारों की लड़ाई तमाम लोग लड़ रहे हैं, इस तरह की LGBT community से जुड़े लोग जिस तरह की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो क्या नई सरकार आने के बाद उनके लिए राह आसान होती है और क्या कानून में बदलाव के साथ साथ सोच में बदलाव जो ज्यादा जरूरी है वो आ पाता है। ये तमाम चीजें देखनी दिलचस्प होगी और आने वाला वक्त ही बताएगा कि किस तरह से ये तमाम चीजें असल शक्ल अख्तियार करती है और इसके नतीजे क्या होते हैं। बहरहाल इस खास पेशकश में इतना ही। मुझे और मेरे मेहमानों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।